कल मैंने बनाए कच्चे पपीते और आलू के कबाब्स जो कि बहुत हिट रहे, तो recipe शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले आलू और पपीते को छील लें और फिर ग्रेटर की मदद से इस तरह से ग्रेट कर लें। फिर ग्रेटेड आलू और पपीते में डालें स्वाद अनुसार नमक, हल्दी, लाल मिर्ची या पेपरिका पाउडर और फिर अच्छी तरह से मिक्स करके पाँच मिनट के लिए रखें। और फिर मिक्सचर में से एक्सेस पानी स्क्वीज आउट कर देना है। थोड़ा और नमक डालिए, जीरा डालिए, अदरक, हरी मिर्ची और अपना धनिया डालिए, अच्छी तरह से मिला लीजिए और फिर डालना है इसमें बेसन। बेसन डालने के बाद अच्छी तरह से मिला लीजिए। हाथ में बॉल बनाइए, बॉल को ज़रा सा फ्लैट कर लीजिए। एक नॉनस्टिक तवे पर ज़रा सा ऑयल डालिए और इन कबाब्स को पकाइए। दोनों साइड से ब्राउन करना है और एक स्पेचुला की मदद से इस तरह से प्रेस करके भी पकाना है। और ये हो गए Raw Papaya Kebabs तैयार। अब क्या करना है, GetMyHarvest को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना है, अपने पांच दोस्तों को ये वीडियो फॉरवर्ड करना है और ये मज़ेदार recipe को ट्राई भी तो करना है।